एक बार एक कवी हुआ करता था, उसकी माली हालत इतनी खराब हुई कि घर में खाने के लाले पड़ गए इसी कारण उसने महल में जाकर राजा से मदद मांगने का फैसला किया राजा के बुलाये जाने पर उसने अपनी कवीताएं पढ़नी शुरू कर दी राजा बहुत प्रसन्द हुआ और उसने कवी से अपना इनाम मांगने के लिए कहा कवी ने मोहरों से सजे शतरंज की और इशारा करते हुए कहा महराज अगर आप पहले खाने में चावल का एक दाना रखें और हर खाने के लिए उसे दुगना करते जाएं तो मैं समझूंगा मुझे मेरा इनाम मिल गया बस इतना ही राजा ने पूछा सिर्फ चावल का एक दाना और सोना नहीं जी हां महराज तो फिर ऐसा ही हो दर्बारियों ने चावल के दाने रखने शुरू कर दिये पहले खाने में एक दूसरे में दो तीसरे में चार चौथे में आठ इस तरह वो रखते गए जब दसने खाने में चावल रखने की बारी आई तो उन्हें चावल के पांच सो बारा दाने रखने पड़े बीसमें खाने तक संख्या बढ़कर पांच लाख चौबीस हजार दोसो अठासी हो गई आधे हिस्से तक आते आते बतीसमें खाने में चावल के दानों की गिनती दोसो चौदह करोड चोहत्तर लाक तिरासी हजार छेसो अरतालीस हो गई जल्द ही गिनती अर्बों खर्बों में बढ़ गई आखिरकार अभागे राजा को अपना पूरा राजपाट उस चतुर कवी के हाथों सौपना पड़ा और इसकी शुरुआत चावल के सिर्फ एक दाने से हुई थी कहानी की सीख चक्र विद्धी की ताकत को कम नहीं आखना चाहिए